शिक्षा विभाग, क्योंकि माननीय मुख्यमंत्री जी के आदेश को शिक्षा विभाग को यथाशीघ्र लागू करना चाहिए, क्योंकि मुख्यमंत्री जी 2020 में भी माननीय मुख्यमंत्री जी के ही कहने पे शिक्षकों को एक सेवा शर्त मिली थी। साढ़े तीन बजे तक जब बच्चों को विद्यालय में रहना है तो साढ़े तीन बजे के बाद फिर शिक्षक विद्यालय में रह के क्या करेंगे? ऐसे सगुफा फैसला जो बार बार आप ले रहे हैं, वैसे फैसला आप शिक्षक के हित में नहीं लीजिए, शिक्षकों को सुविधा दीजिए। महिला शिक्षिका को ऐच्छिक स्थानांतरण का प्रोविजन दिया जाएगा, तो ऐच्छिक स्थानांतरण तो अभी उनको दिया नहीं गया, रैंडमाइजेशन के द्वारा उनको दूर दूर में भेज दिया गया।
नमस्कार, आप News4Nation देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ वंदना। शिक्षकों का आरोप है KK Pathak के प्रति कि तानाशाही रवैया अपनाए हुए हैं, जिसके कारण जो है शिक्षा शिक्षक में जो है भारी आक्रोश भी देखा जा रहा है। अब शिक्षक जो हैं आर पार के मूड में आ चुके हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि हर रोज़ शिक्षा विभाग के फरमान से कहीं ना कहीं शिक्षकों में जो है एक तरह से कहा जाए कि अस्थिरता जो है वह देखी जा रही है। इस विषय पर हमारे साथ बात करने के लिए हैं सारण शिक्षक निर्वाचन क्षेत्र से पूर्व प्रत्याशी रहे Anand Pushkar जी। हालांकि इनके फादर भी जो है शिक्षकों के लड़ाई को लड़ते रहे। अब अब तक के इन जो है ये क्या क्या इन्होंने शिक्षकों के हित को लेकर के क्या क्या किया है, इन्हीं से जानने की कोशिश करते हैं। आपने पिछले दफ़े भी कहा था कि हम शिक्षक के मसलों को लेकर के जो है मुख्यमंत्री से रूब मिलेंगे, बातों को रखेंगे। क्या बातें हुई आपसे, क्या या फिर KK Pathak से आपकी बात हुई?
देखिए वंदना जी, पहले तो आप आई उसके लिए बहुत धन्यवाद। हम ये कहना चाहते हैं कि विगत एक वर्षों से आज जो शिक्षा व्यवस्था की स्थिति हो गई है और शिक्षकों में एक डर की माहौल उत्पन्न हो गया है, और यह डर और खौफ का माहौल ऐसा ये हमारे अपर मुख्य सचिव ने निर्गत कर दिया है। देखिए, हमारे माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी ने कितना ऐतिहासिक कदम bihar के विकास के लिए उन्होंने उठाया कि एक लाख बीस हजार नौजवानों को उन्होंने नौकरी देने का काम किया। नौकरी तो माननीय मुख्यमंत्री जी ने दिया, फिर माननीय मुख्यमंत्री जी ने दो नवंबर को भी ऐतिहासिक गांधी मैदान में घोषणा भी किया था कि हमारे जो नए नियोजित शिक्षक हैं उनको भी हम लोग एक मामूली परीक्षा लेके और सरकार से उनको जोड़ेंगे, उनको भी राज्यकर्मी का दर्जा देंगे। और यह बात कहे हुए मुख्यमंत्री जी को कम से कम एक महीना हो गया और अभी तक विभाग जो है, विभाग ने पहले एक ड्राफ्ट जारी किया, उसमें शिक्षकों ने सुझाव भी दिया। शिक्षकों के सुझाव के बाद मैंने भी उसमें लिख के कुछ त्रुटियां थी उसका सुझाव हम लोगों ने दिया, और अब यह सारी बातें हो जानी चाहिए थी, उनको राज्यकर्मी का दर्जा अब तक कैबिनेट से स्वीकृत हो जाना चाहिए। लेकिन पता नहीं शिक्षा विभाग आखिर इतना विलंब क्यों कर रहा है। शिक्षकों में एक निराशा की भाव उत्पन्न होते जा रही है।
आप देखिएगा जल्दी से जल्दी शिक्षा विभाग, क्योंकि माननीय मुख्यमंत्री जी के आदेश को शिक्षा विभाग को यथाशीघ्र लागू करना चाहिए, क्योंकि मुख्यमंत्री जी 2020 में भी माननीय मुख्यमंत्री जी के ही कहने पे शिक्षकों को एक सेवा शर्त मिली थी। उस समय हमारे पिता स्वर्गीय केदारनाथ पांडे जी बिहार माध्यमिक शिक्षक संघ के अध्यक्ष भी थे, विधान परिषद के भी सदस्य थे। शिक्षकों ने एक बड़ा आंदोलन किया था और बिहार माध्यमिक शिक्षक संघ और माननीय स्वर्गीय केदारनाथ पांडे जी के साथ सरकार बैठ के वार्ता की थी। वार्ता के माध्यम से रास्ते निकले थे और रास्ते निकलने के बाद जैसे ही माननीय मुख्यमंत्री जी ने घोषणा किया सेवा शर्त और पंद्रह प्रतिशत बढ़ोतरी का, उस समय अपर मुख्य सचिव आर के महाजन जी हुआ करते थे और मुख्यमंत्री जी के घोषणा के तुरंत बाद ही उन्होंने तुरंत सेवा शर्त नियमावली और पंद्रह प्रतिशत वेतन बढ़ोतरी का काम उन्होंने तुरंत किया था। तो अभी विभाग जो पाठक जी अपना एक तानाशाही रवैया जो अख्तियार करके शिक्षकों के प्रति, बाकी सुधार के दृष्टिकोण में अच्छी काम को कर रहे हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है, लेकिन हम तो यही कहना चाहते हैं कि शिक्षक भी तो इसी राज्य का नागरिक है, शिक्षक भी तो मानव है, शिक्षक कोई मशीन नहीं है। आप प्रतिदिन कोई ना कोई आप आदेश निर्गत कर रहे हैं कि पाँच बजे तक आपको विद्यालय में रहना है। बताइए, दूर दूर से महिलाएं आई है जिसको नौकरी की आवश्यकता होती है, माननीय मुख्यमंत्री जी ने उनको बिहार में नौकरी देने का काम किया, नौकरी भी दिया, वो लोग पढ़ा रहे हैं, सरकार के ऊपर उनका व्यापक रूप से आस्था पड़ा हुआ है। लेकिन यह शिक्षा विभाग के जो तानाशाही रवैया मुफस्सिल की तरह जो आदेश निर्गत हो रहे हैं, इसमें शिक्षकों में भारी निराशा है। और हम तो यही विभाग को भी कहना चाहते हैं, इसको लेके हम लोग माननीय मुख्यमंत्री जी से भी मिलेंगे और उनको यह दृष्टि से अवश्य अवगत कराएंगे कि साढ़े तीन बजे तक जब बच्चों को विद्यालय में रहना है तो साढ़े तीन बजे के बाद फिर शिक्षक विद्यालय में रह के क्या करेंगे। और जो भी अच्छे शिक्षक है, आप रिकॉर्ड उठा के देख लीजिए, बिहार एक ऐसा राज्य रहा है जहां सबसे ऐतिहासिक रिजल्ट बिहार देते रहा है। यहाँ के बच्चे आईआईटी में टॉप करते हैं, यहाँ के बच्चे आईबीएम में टॉप करते हैं। तो आखिर जो आईआईटी में टॉप करता है, आईबीएम में टॉप करता है, तो वह भी तो यही नियोजित शिक्षक के पढ़ाए हुए बच्चे न हैं जो आज वहाँ जाके टॉप करते हैं, बिहार के पर्चे को लहराते हैं। तो बार-बार यह आदेश करना कि शिक्षक पढ़ाते नहीं हैं, आप जाके दो बार विद्यालय में निरीक्षण कीजिए, बार-बार विद्यालय की वास्तव स्थिति देखिए, तो इससे शिक्षकों में निराशा की भाव उत्पन्न हो रही है। शिक्षक अपने आप को आत्मग्लानि महसूस कर रहे हैं कि आखिर हमारी गलती क्या है। तो मैं तो यही आग्रह करता हूँ, शिक्षा विभाग को भी यह कहना चाहता हूँ कि ऐसे सगुफा फैसला जो बार-बार आप ले रहे हैं, वैसे फैसला आप शिक्षक के हित में नहीं लीजिए, शिक्षकों को सुविधा दीजिए। और हमारे बिहार के शिक्षक पढ़ाते हैं, बच्चे रिजल्ट भी देते हैं।
लगता है कि किसी के आदेश पर जो है KK Pathak काम कर रहे हैं या फिर अपनी मनमानी कर रहे हैं?
देखिए, यह तो किसी के आदेश पर नहीं, यह तो खुद अपनी मनमानी उनकी चल रही है। मनमानी तो उनकी स्वयं अपनी मनमानी कर रहे हैं, क्योंकि जब माननीय मुख्यमंत्री जी ने कहा कि हम शिक्षकों को राज्यकर्मी देने जा रहे हैं, उन्होंने कहा माननीय मुख्यमंत्री जी के नेतृत्व में ही एक लाख बीस हजार और फिर देखिए दूसरी बहाली के स्वरूप जारी हो गई। आज तक जो भी शिक्षकों को मिला है छः हजार से पैंतालीस हजार तक bihar के माननीय मुख्यमंत्री जी के नेतृत्व में ही शिक्षकों ने हासिल किया है। तो माननीय मुख्यमंत्री जी तो सबको लेके चलने वाले हैं, सारे समाज को, सब संप्रदाय को, हर लोगों को लेके चलते हैं, शिक्षकों के हित में भी बराबर सोचते हैं। इसीलिए इस तरह के जो फरमान विभाग के द्वारा जो जारी किए जा रहे हैं, जिसमें एक निराशा की भाव उत्पन्न शिक्षकों के बीच हो रही है, ऐसे सगुफी फैसले उनको यथाशीघ्र वापस लेना चाहिए। शिक्षकों को सम्मानजनक आप सुविधा प्रोवाइड कीजिए। आप शिक्षा विभाग के पदाधिकारी हैं, आपको माननीय मुख्यमंत्री जी ने अपर मुख्य सचिव इतनी बड़ी दायित्व आपको bihar शिक्षा विभाग का उन्होंने दिया है, तो आप भी थोड़ा सा अधिकारी हैं। आपको माननीय मुख्यमंत्री जी ने अपर मुख्य सचिव इतनी बड़ी दायित्व आपको bihar शिक्षा विभाग का उन्होंने दिया है, तो आप भी थोड़ा संवेदनशील होइए और आप देखिए कि महिला कितनी दूर दूर हैं। आप जब 2020 में सेवा शर्त नियमावली जब बनी थी तो उस समय हमारे स्वर्गीय पिता केदारनाथ पांडे जी ने ही बनवाया था। उसमें यही बात तय थी। सदन में भी सरकार ने कहा था उनके सवाल पर कि महिला शिक्षिका को ऐच्छिक स्थानांतरण का प्रोविजन दिया जाएगा, तो ऐच्छिक स्थानांतरण तो अभी उनको दिया नहीं गया, रैंडमाइजेशन के द्वारा उनको दूर दूर में भेज दिया गया। अब वह जो रैंडमाइजेशन में चले गए, आपने उनके लिए अब तक कोई व्यवस्था आपने किया नहीं।
अब अब आप क्या सोचे हैं?
हम लोग यही सोचे हैं कि हम लोग माननीय मुख्यमंत्री जी से मिलेंगे और यह जितने भी उनके जो फरमान जो जारी हो रहे हैं, हम लोग उनको यथाशीघ्र मिलके बिल्कुल सुनेंगे।
लगता है आपकी बातों को सुनेंगे?
एकदम माननीय मुख्यमंत्री जी अवश्य सुनेंगे। और जितने भी इनके जो फरमान छुट्टी को लेके हो, पाँच बजे तक जो विद्यालय में रहने का हो, क्योंकि देखिए माननीय मुख्यमंत्री जी भी शिक्षा के क्षेत्र में व्यापक रूप से सुधार लगातार करते रहे और आप किसी तानाशाही रवैया के माध्यम से शिक्षा व्यवस्था को नहीं सुधार सकते हैं और यह बार बार आप नहीं किसी को हर्ट कर सकते हैं कि शिक्षक पढ़ाते नहीं हैं, शिक्षक पढ़ाते नहीं हैं। बार बार आप निरीक्षण नहीं करवा सकते। आप करवाइए, आप एक बार करवाइए, आप देखिए बच्चों के रिपोर्ट कार्ड को उठा के देखिए, अगर बच्चे का रिपोर्ट अच्छा नहीं होता है तब फिर आप बात कीजिएगा कि हाँ हमारे शिक्षक के ऊपर कुछ कार्रवाई होनी चाहिए। आप इस तरह के फैसले को यथाशीघ्र वापस लीजिए।
बहुत बहुत शुक्रिया। तो आप सुन रहे थे क्या कुछ कहना था सारण निर्वाचन क्षेत्र क्षेत्र से पूर्व प्रत्याशी रहे Anand Pushkar का, जिन्होंने कहा कि KK Pathak के फरमान से शिक्षकों में जो है वह भय है और हम चाहते हैं कि इन सब तमाम चीज़ों पर जो है मुख्यमंत्री जो है एक, एक, एक बार वो नज़र डालें।
और अगर ऐसा नहीं होता है तो हम सब लोग मिलकर के नीतीश कुमार को इस बात से रूबरू कराएंगे और तमाम चीज़ों से जो है उन्हें अवगत कराने की कोशिश करेंगे और जो भी फैसला लिया जाएगा शिक्षकों के हित में ही होगा, क्योंकि नीतीश कुमार पहले से ही शिक्षकों के पक्ष में ही रहे हैं और कई एहतियात उन्होंने डिसीजन भी लिया है। अब देखने वाली विषय होगी कि अब Anand Pushkar जब मिलते हैं मुख्यमंत्री से क्या बातें होती है, वह भी हम आप तक जरूर साझा करेंगे। इस खबर बस इतना ही, बने रहिए News4Nation के साथ। धन्यवाद।